हलो दोस्तों मैं देगे सर आपका आपने इस्टिरी पॉइंट इन अध्धा में फिर से स्वागत करता हूं जैसा कि मैं पिछले वीडियो में तंथ कलास का डाला था आज मैं इंटरमेडियर्ट का वीडियो लेकर आया हूं और पहला चेप्टर मैं लेता हूं जनन नहीं कि जीवो में जनन जनन पढ़ाएंगे और जीवो में जनन पढ़ाएंगे जीवों में जनन, अब सोच रहे होगे, जीवों में जनन क्या है, कैसे होता है, किस परकार होता है इसके बार में बहुत सारे DTL में हम चर्चा करेंगे और जनन देखा जाए, तो अगर जनन क्या है, परिच्छा में पूछा जाता है तो क्या इसका जबाब दोगे जनन क्या है जनन के बारे में आप क्या जानते हैं तो कैसे कहेंगे कि जनन के बारे में या जनन का उद्देश क्या होता है उद्देश या उसका मतलब क्या होता है एक ही टापिक में आता है जनन के लिए दो तीन चीज बहुत आवत्सक होती है पहला नमबर होता है कि जात की निरंतर्ता जनन जीव इसलिए करते हैं कि उनकी जात की निरंतर्ता हमेशा बनी रहे जात की निरंतर्ता बनी रहे दूसरा नमबर आता है जात की बृध्धी जात की बिद्धी में यह आता है कि जो जीव अपनी बिद्धी करता है उसी जीव के समान यानी कि संतक Mother Parents या मदर के समान दूसरी जीव की उत्पत्ती करता है इसलिए उसकी बिद्धी लगातार बढ़ती रहती है तीसरा नमबर है समिष्टी का विकास समिष्टी क्या है ये community जिसे कहते हैं आप समिष्टी जैसे बहुर सारे जीव जब मिल जाते हैं आपस में और उनका एक संगठन हो जाता है उसी को कहते हैं community मतलब समिष्टी का विकास होता है फिर बिभिन्यताएं बैरियेशन होता है इसका उद्देश यही होता है जनन का उद्देश यही होता है कि बैरियेशन मतलब बिभित्यताएं या भिन्यताएं जैसे एक क्राइटेरिया ले लिजे पांसो मेटर का क्राइटेरिया ले लिजे उसमें देखोगे हर एक प्रकार के जीव, हर एक प्रकार के आर्गनीजम उसमें बहुत सारे जीव समाहत होते हैं तो अपने भोजन के लिए उसमें संधर्ष करते रहते हैं तो उसमें यही इसी चीज़ को कहते हैं विभिन्नतायम, बैरियेशन तीसरा है पिर्थिवी पर जीवन की निरंतर्ता पिर्थिवी पर जीवन की निरंतर्ता क्या होती है पिर्थिवी पर जीवन की निरंतर्ता इसलिए बनी रहती है क्योंकि जीवन जीने के लिए या सिस्टी चलाने के लिए रिप्रोडेक्शन जरूरी होता है यागी जनन जरूरी होता है इसलिए इस पिर्थिवे पर उस जीव की निरंतरता बनी रहे नहीं तो अगर वो रिप्रोडेक्शन बंद कर देगा जनन बंद कर देगा तो उस उस जात की एकदम सिष्टी खतम हो जाएगी तो उसका कोई मतलब नहीं रह जाएगा तीसरा नमबर है और ऐसे बहुत सारे उसका उद्देश होता है तो मैं रिप्रोडेक्शन के बारे में थोड़ा पहले चर्चा किया कि रिप्रोडेक्शन का क्या उद्देश होता है जनन का क्या उद्देश होता है जनन क्या होता है और जनन मुख रूप से दो परकार के होते हैं वो दो परकार कौन कौन सा है एक असेक्स्वाल रिप्रोडेक्शन होता है एक सेक्स्वाल रिप्रोडेक्शन होता है अब सेक्स्वाल रिप्रोडेक्शन और असेक्स्वाल रिप्रोडेक्शन के बारे में थोड़ा सा जान लो उसके बारे में इसके इन पर आपको इंटर आ लेंगिक जनन पहला हो गया, दूसरा हो गया, सेक्सूल रेप्रोडेक्शन सेक्सूल सेक्सूल रेप्रोडेक्शन, लेंगिक जनन लेंगिक जनन, दो जनन होता है, इस धरती पर दो परकार के जनन होते हैं पहला नंबर है, आ सेक्सूल रेप्रोडेक्शन, दूसरा है सेक्सूल रेप्रोडेक्शन अब Sexual Reproduction, Asexual Reproduction के बारे में मईधर चाचा कर रहे हैं जो कि आपके स्क्रीन पर एंटर फेर सो रहा है देखे बच्चों Characteristic of Asexual Reproduction आलेंगिक जनन के लच्छन आलेंगिक जनन के लच्छन क्या होते हैं? इसका मतलब क्या होता है? कि कैसे आलेंगिक जनन काउन से जीव करते हैं? लेंगिक जनन काउन से जीव करते हैं? आलेंगिक जनन के बारे में आचार्चा करेंगे तो पहले देखिए यह केवल एक जनक यूनिपरेंटल द्वारा होता है यूनिपरेंटल यह नहीं कि एक ही मदरसल सोती है एक ही मदरसल मतलब एक ही मातकोषका होती है वही एक ही मातकोषका के द्वारा यह जनन करता है इसमें दो जीवों की आवसक्ता नहीं पड़ती है उने लिए उन एक जीव जनन करने में सच्छम होता है एक जीव जनन कर रहे हैं ने सच्छम होता है इसमें दूर जीव की आवसकता नहीं होती है यह देखो सीरा सीधा लिखाए यहां के वल एक जनन यूनी परेंटल द्वारा जनन होता है एक जीव के द्वारा जनन होता है इसमें युगमक का निर्मान नहीं होता है युगमक में क्या हूब यूगमक हूब यूगमक स Congressman शरक्या है ग्यार्वी क्लास में आप पढ़े हो तो आपको पता होगा यूगमक होता है जोड़ा होता है तो इसमें जोडों का निर्माड नहीं होता, क्या कह रहा है, इसमें युगमक का निर्माड नहीं होता है, इसमें जूड़ी का निर्माड नहीं होता है, इसलिए ये एक मात कोश्का के द्वारा ये जनन कर लिखता है, इसमें केवल सूत्री विभाजन द्वारा जनन होता है, केवल क्या कह रहा है, सूत्री विभाजन द्वारा जनन होता है सूत्री विभाजन आपको पता है किसी को पता है नहीं पता है मैं बता रहा हूँ हाई स्कूल इंटर इंटर फरस्टियर और नायंथ में आपके सार पढ़ाए होंगे यह जो कोई भी रहा होगा पढ़ाया जरूर होगा, कि ये सूत्री विभाजन क्या होता है, गुण सूत्र आप जानते हैं, गुण सूत्र, गुण सूत्र जो होता है, इसी को कहते हैं, ये सूत्री विभाजन, ये गुण सूत्रों का इसमें विभाजन होता है, एक माल लिजे एक मदरसल्स है, मैं समझा इसमें एक पायजा रहा है केंद्रक ये सेंट्र है है केंद्रक क्या करता है अब एक ही मदरशल है एक ही मदर सेल में, कैसे इसका निर्मान करेगा, ये धीरे-धीरे दूसरी में जाएगा, दूसरी इसको बना दे रहे ह। पिर ऐसे हो जाएगा एग दम तो यह जिव यहां से तो शव में अधर घर हो जाएगा इसका जो गुन सूत है ना आधा इधर आ जाएगा रहं हाप आप में डिवाइड हो जाएगा बस ये गुण सूत्री विभाजन होता है इसमें गुण सूत्रों का विभाजन होता है क्या कह रहा है इस प्रकार के जनन में इसमें केवल सूत्री विभाजन द्वारा जनन होता है यानि कि गुण सूत्रों के द्वारा इसमें विभाजन गा बहुत हो रही है। इसे में पढ़ाएंगे कि केसे केसे विभाजन होता हैं इसमें Fertilation की किरिया नहीं होती है निसीचन की किरिया दो जीवों में होती है दो जीवों में और वो दो जीव यहां पर कوںहीं आऊ सकता ही नहीं है अकेला जीव जो है जनन कर लेता है तो इसलिए इसमें फर्टिलाजेशन के किरिया नहीं होती है दुरसरा नम्मर है इसमें संतत जनक के समान होता है जो संताने उत्पन होती है अब संतत का मतलब क्या होगा कहा है कहां चला गया है ये संतत इसमें संतत जनक के समान जनक वो होत है जो मदर सलस होता है मदर कोशिका होती है संतत वो होता है जो संताने उत्पन होती है संतत जनक के समान होती है व्यानिकि मात्र कोशिका के समान वो जो कोशिका निर्मित होती है उसी के समान दूसरी संतत होती है कोई इसमें वैरेशन नहीं होता है कोई दिक्कत नहीं होती है जैसे पैरा मेसियम है, तो पैरा मेसियम के समान होगा, हमीवा है, हमीवा के समान होगा, उसी के समान होगा, जैसे मनुष का बच्चा कैसे होता है, मनुष के तरीके से, ना कि वो बक्री के बच्चे के तरीके से होता है, तो एकदम समान होता है, इसमें जनन के लिए विशेश प्रकार के जनन अंग नहीं पाया जाते हैं इसमें एक special organs नहीं पाया जाता है मतलब reproduction के लिए कोई विशेश organs की जरूरत नहीं होती है यह मैंने लिख दिया इसमें जनन के लिए विशेश प्रकार के जनन अंग नहीं पाया जाता है ठीक इसमें ऐसा होता है कि विशेश प्रकार की जनान अंग विक्से नहीं होते हैं जैसे हमारे सम्में कैसा होता है मनुष में घोडे में और बकरियों में गायों में ऐसा एक सिस्टम होता है क्योंकि बेजायना होता है योनमार्ग होता है फैलियोपेंटिव होता है यूटेरस होता है और बहुत सारे चीज़ें होता है कि उसमें विशेश अंग का विकास होता है जनन के लिए पर इसमें जनन के लिए कोई विशेश अंग नहीं होता है यह काईक जनन द्वारा होता है काइक में इस देह के द्वारा हो जाता है आगे जिब मैं पढ़ाएंगे तो अभी इसको जान लो कि इसका लच्छन क्या है सिर्द मैं लच्छन बता रहा हूंगा लंगिक जनन अपेच्छा किरें तीब्रगत से होता है अब सोच ले होगे सर बहुत जल्दी हो जाता है क्या नहीं बहुत तीब्र और बहुत ज्यादा इमांट में होता है बहुत तीब्र क्या होता है जैसे कम समय में लंगिक जनन आव सोरी आ लंगिक जनन आ लंगिक जनन कम समय में ज्यादा संततियों का निर्मार करता है जैसे 15 दिन में 20 दिन में एक महिने में दो महिने में वह और सबस्क्राइब monstrueck act divul verdict बंद्ग देख रहे होगे कि बहुत सारी जीव का समावनआ बहुत सारे जीव पाये जाते हैं इसलिए देखो गाईre का अलग होता है क्षोटे जीव पाये जाते है इसमें असक्छल रप्रडेक्शन में तो इसी के समान यह अपने संत्त कम समय में जदा इमांट में वच्चे को रिप्रोडेक्ट करते हैं जनन देते हैं फिर यह जनन ताप और भोजन की अनकूलता पर निर्भर करता है ताप टंप्रेचर एंड विरेशन तंप्रेचर पर यह निर्भर करता है और भोजन की अनकूलता पर निर्भर क करता है ठीक किताब और दाब कैसे है किस एरिया में कितना है उसी के आधार पर यह अपना रेप्रोडेक्शन करते हैं फिर इसमें आलेंगिक जनन के लिए इसमें जीव जैसे बैक्टीरिया एलगा प्रोटो जोवा यह सारे होते हैं अब सुच रहे होगे कि आलेंगिक जनन के लिए इसमें जीव जैसे बैक्टीरिया, एलगा, प्रोटो जोवा, बैक्टीरिया क्या है, बैक्टीरिया जिवान को कहते हैं, एलगा क्या है, इसे सावाल कहते हैं, यह क्या है प्रोटो जोवा, प्रोटो जोवा, प्रोटो जोवा किसी को मालूम है, कच्छा नायंत में पढ तरह स्संदार है परिए उस गताय मूर्ट पर्थम प्रोट्सेंड के अंतर्गत आता है जैसे रोत्चिस इन्तरगत exaggerator संग के あっी जतने जीव आते हैं वो परतम ध्रती पर उत्पन हो ने वाले प्रतम जीव को रखा गया जैसे प्यार में हो गया। बैक्र tiế्ण हो गया और यह इलगा को गया और यह सारी चीजे कवक हो गया यह सब पुरोटो जोवा के अंतर गताते हैं ठीक है तो इतना है इतना यह सारी चीजे होती है अब हम दुबारा बताते हैं कि जीव जीवों से यह आलेंगिक जीवों के लच्छन में ने बताया अब आलेंगिक जीवों के लाव में बताने जा रहा हूं आलेंगिक जीवों के लाव कैसे हैं आव मैं देखता हूं तो बच्चों जैसे अभी बता रहे हैं कि अलेंगिक जनन के लाव देख लीजे कि क्या क्या लाव होते हैं असेक्स्वल प्रोडेक्शन में इस प्रकार के जनन में दो जीवों की आउसकता नहीं होती है अब ये पहला नंबर एक लाब ये दिखाए दे रहा तुम्हें कि इसमें दो जीवों की आउसकता नहीं होती है उनली ओन सिंगल जीव अपने जनन कर सकता है या करने में सच्छम होता है कोई दो जीव किया हो सकता नहीं पड़ती है पहला लाव हो गया यह जनन विभाजन आसूत्राण समसूत्राण जैसे सरल विध्यों द्वारा होता है यह जनन विभाजन असुत्रां समसुत्रां जैसे सरल विध्यों द्वारा होता है यह जनन विभाजन मतलब डिवीजन होता है इसमें विभाजन होता है जैसे डिवीजन का मतलब अब यह समझे लो कि यह एक जीव है माली जे पैरामीसियम है supported paramecium समझे लो और बना नहीं है इसमें भी भाजन हो जाता है फिर दूसरे में मैं बना रहा हूँ दूसरे में paramecium कैसे बनेगा ऐसे बनेगा अगर तीसरी stage में मैं आऊँगा तो ऐसे बन जाएगा यहीं से डिवीजन हो जाएगा दोनों का विभाजन हो जाएगा तो क्या कह रहा है कि इसमें जनन विभाजन आसूत्रा मतलब इसमें सूत्रन के द्वारन नहीं होता है अईसे सरल गिद्यों द्वारा इसमें जनन होता है ये दूसरा लाब हो गया, तीसरा लाब हाँ आप देखिए, इसमें गुणन तीप्रगदर से होता है, क्योंकि इसमें युगमक निर्माण, निसेचन, घुरोणिये विकास, आज क्रियाएं नहीं होती हैं, अब इसमें एक चीज़ होता है, इसमें गुणन, गुणन क्या होत होता है, गुणा करना जानते हो ना, दो दूना, चार, दूना, आठ, दूना, सोला, सोला, दूना, बत्तिस, ऐसमें गुणन क्या होता है, तीप्रगदर से होता है, जैसे एक जीव है ना, एक जीव, गुणन किया, दो जीव बन गया, दो जीव गुणन किया, चार जीव ब बढ़ते रहते हैं समझ गई ना समझ गई न की दो दूना चार। दूना आट दूना सोला ऐसे गुणज जोता है बहुत दरस्टे कम समय में यह कम समय का निरमाण कर लेटा है यह लाभ का मे Gospel उचास आध क्रियाएं द्वारा नहीं होता है अब देखो क्योंकि इसमें यूगमग निर्माड नहीं होता है इसमें यूगमग नहीं बनते हैं जोड़े नहीं बनते हैं पहले भी मैंने बता दिया अभी मैंने उसका उद्देश जब बता रहा था ना तभी मैंने बता दिया था कि इसमें यूगमग नहीं बनते हैं जोड़े नहीं बनते हैं जोड़े किया हो सकता नहीं होती है उनलियोन सिंगल मदर्सल्स होता है वहीं मदर्सल्स से अपना निर्माड कर लेता है अपने आप निर्माड कर लेता है यूगमग निर्माड मिसेचन भी नहीं होता है जो मैंने छेक्ट यह होता है वो उसका निर्माड कोई नहीं होता है इशीलिए ये आध्य किरियां इसमें नहीं होती है इसलिए ये विजरालता पूर्वक बहुत कम समय में जादा निर्माड करने की संत्रक्षाय च्मताइं जादा पाई जाती हैं असिया Wednesday एकल जीव द्वारा अनेग संतत्य का निर्मार होता है मतलब एकल जीव मतलब जानते हो जानता है कोई एकल जीव मतलब होता है सिंगल जीव अरे एकल नहीं जानते हो इंटर में पहुंच गये हो एकल में एक सिंगल परसन है एकल जीव द्वारा अनेग संतत्य का निर्मार हो होता है जैसे मैं यह बनाया है यह एकल झीव थाना इसमें कितने संतत्त करें लोड़ किया ऐसे होता एकल जीव द् 550 वह जएदा संतत्त करें चाहरा अकार्कि अनवान सिक्की में जनक के समान होती है आकार की क्या है मौर्फोलोजी मौर्फोलोजी उससे खहते हैं आकार की मतलब जैसे धांचा मेरा है ना मेरा धांचा है इसी धांचे के समान मेरी संतत होगी एक बकरी का बकरी का धांचा है बकरी के जैसे उसके बच्चे का वो निर्वाण होगा उसके मतलब सेम टू स जी से कहते हैं मेंडल का नियम आपने दस्वे कलास में पढ़ा होगा ना बहुत अच्छे से पढ़ाएं होंगे सार बहुत अच्छा होता है मतलब अनुवान सिकी मतलब हेडिटी एक ही जैसी होती है गूर्ण जी होता है लच्छन जो होते हैं मात को सिका के समान उसके चीजे दिखाए देंगी या आंत्री इंटरनल और सर्फेस दोनों वी चीजए लच्छन केरक्टर जिस से कहेते हैं लच्षा इसमें रोग जनक की सम्भावना नहीं होती है इसमें रोग की कोई सब्दों कें परियास करेंगे की जैसे एक प्लांट्र यह प्लांटम meng je lemиз इक पुस्प में यह इधा ले लेटे हैं इधा ले लेते हैं को कि ये मदरसलसहे मुल अचेमल ये मेल आप देखो इसमें अगर दो संत्तिया होगी यह मतलब डिजीज है यह रोगी पवधा है यह रोगी पवधा है यह निरोगी है निरोगी है निरोगी है निरोगी है निरोगी है निरोगी मतलब नहीं और रोगी मतलब रोग रोग नहीं है नहीं समझ लो रोगी यह भी है यह यह हो जाएगा रोगी यह हो जाएगा निरोगी अब इसका स्पर्म आ करके यहां पर आ गया, तो क्या होगा, यह जो है जो है रोगी हो जाएगा जनक, अगर यह रोगी है तो इस पर आ जाएगा, तो एक दूसरे से रोगी हो जाएंगे, अगर दो संततियां है, लेकिन मैं बात यह कर रहा हूं, कि इसमें रोग जनक की संभावना नहीं होती है, कोई संभावना नहीं होती है, अगर यह रोगी होगा तो रोगी होगे, नहीं तो कोई दूसरा जीवतवार नहीं रहा है, अगर रोगी होगा तो जनन नहीं कर पाएगा, अगर जनन करेगा तो रोगी नहीं होगा, इसलिए र अगर मेरा वीडियो यह आपको अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करिएगा सेर करिएगा सब्सक्राइब करिएगा और बिल आइकन जरूर दबाएगा क्योंकि जो मैं दूसरा वीडियो डालू तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्रवाइट हो सके और इसी के सा इसी के साथ मैं अगले वीडियो में मिलेंगे तब तक टेप कियर वाइए अगले वीडियो में मिलेंगें तब तक टेप क्यार वाइब बस